अभी शुरू करते हैं फटा फट से आप तो यह स्टुडिन्स मैथ वन तीन मार्ट के सम्स हम देख रहे हैं क्लास 10 के मस्ट वाच है और अराम से अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो अराम से आपको मार्ट बहुत अच्छे गेन हो जाएंगे देखो इस आर्द टाइप अफ तो यह है हमारा फाइनेशियल प्लाइनिंग का यहां पर हम सबसे पहले लिखेंगे मार्केट प्राइज ऑफ शेर जिसको हम मार्केट वैल्यू भी कहते हैं कितनी है स्टूडेंज मार्केट प्राइज है दो सो ठीक है यह दो-दो मार्क के लिए पूछा जाता है मार्केट प्राइज है दोसो अभी शूडेंज यहां पर ब्रोक रेज लिखा है अभी ब्रोक रेज मतलब की शूडेंज उसमें वह कितने परसेंट खाइंगे तो ब्रोक रेज़ दिया है वह दिया है जिरो पॉइंट 3 परसेंट अभी, सबसे पहली चीज़, यह जो 0.3% है, यह किस पे खाने वाले है, 200 रुपए पे, so, therefore, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, 200 of 0.3%, 200 into 0.3 को कैसे लिख सकते है, 0.3 लिखना है, और नीचे आपको कितना लिखना है, 100, नीचे आपको कितना लिखना है, 100, क्योंकि percentage का conversion 100 में हो जाता है, यह 0, यह 0, cut, यह 0, यह 0, cut, तो बसता क्या है, 2 into 0.3, जो ही हमारा कितना हो जाता है, 0.6 रुपीज, मतलब कि 200 रुपए अगर कोई कमाएगा, जहाँ से सुनना, मतलब कि students, अगर 200 रुपए, सुनो ठीक से, अगर 200 रुपए कोई कमाएगा, तो उसको जो brokerage है, जिसके तरफ से वो कर रहा है, ट्रेडिंग कर रहा है, उसको 0.6 रुपए उसको प्राप्त होगा, अभी, कितना? 0.6 रुपीज, तो पूरा शेर उसको कितने में गिरा फिर? पूरा शेर उसको कितने में गिरा? तो पूरा शेर, पहले तो market value कितनी है? प्लस ब्रोकरेज, तो market value ये 200, प्लस 0.6, तो टोटल उसको कितने रुपए में गिरा? एक शेर, उसको टोटल गिरा 200.60 पैसे, ठीक है? 200 रुपीज और 60 पैसे, क्या समझा है ये? क्या सबको समझा है ये? Yes, let me know in the chats. ठीक है? पहले जो पढ़ा रहा हूँ, उस पर ध्यान दे दो, students. पहले जो पढ़ा रहा हूँ, उस पर ध्यान दे दे ना. तो इस प्रकार से हम सम को solve कर सकते हैं. ठीक है? एकदम सिंपल है. अभी students, ये जो होगा न, ये type of sums आएंगे. ठीक है? इसी प्रकार के sums आएंगे. तो मैं एके की sums आपको नमूना दे रहा हूँ, एके की sums की मैं practice करवा रहा हूँ. जिससे कि ऐसे type के sums आगए, तो आप solve कर सकते हो. ठीक है? वैल्यूस चेंज हो जाएंगे. जाहिर से बात है, वैल्यूस सेम नहीं होते हैं. वैल्यूस चेंज हो जाते हैं. तो व अभी students, यहाँ पर है प्रसाद purchased, अच्छे से समझना, यह भी दो question paper में पूछा गया था. अच्छे से ध्यान देना, अच्छे से ध्यान देना बच चालो. देखो. प्रसाद नाम का एक वेक्ती है, उसने purchase किया है share of a face value. तो यहाँ पर पहले हम given data लिख देते हैं. यहाँ सो रुपई का, ठीक है? फेस value is how much रुपीज? सो रुपई. मार्केट प्राइज वाज 150 रुपीज. तो यहाँ पर भीया क्या लिखेंगे? मार्केट प्राइज मतलब की MV. तो MV कितना था? विच इस देड़ सो रुपई. ठीक है? तो 100 प्लस देड़ सो. समझा इधर 100 प्लस दिया है, dividend हमको दिया है 12%. अभी हमको देखना है, this all the things are given, this all the things are given data. ठीक है? यह मैंने question में से ही दिखा है. अभी हमको देखना है rate of return. ठीक है? अभी हमको क्या देखना है students? हमको देखना है rate of return. सबसे पहले students 12% dividend है और 1500 रुपई मार्केट प्राइज है. यह चीज़े ठीक है? तो अभी हमारे पास rate of return तो है नहीं. तो हम यहाँ पर लिखेंगे, since rate of return तो है नहीं, तो हम rate of return को हम लिखते है x percentage. rate of return को हम कितना लिखेंगे? rate of return को हम लिखेंगे x percentage. क्योंकि अभी तक हमको मालूम नहीं है ना उसको कितना rate मिल रहा है? अब यहाँ बोलेके परसेंटेज में EQ Area rate मतलब की टक्का कि टकके रिटन स्को मिल रहे तो टक्के आय मतलब की टकेवारी मतलब की अपना परसेंटेज होता है ठीक है वह COMMON SENS की बाते हो समझना चाहिए और उसने कितने रुपए invest किये थे which is around around कितने रुपए invest किये थे अपने 1,500 रुपए invest किये थे right वोसने कितने invest किये थे 1,500 रुपए तो यहाँ पर लिख देते है if he invested ठीक है if rupees 150 is invested अगर 1,500 रुपए क्या किये गए है अगर 1,500 रुपए invest किये गए है if we have invested how much rupees 1,500 रुपए ठीक है 1,500 रुपए अगर invest किये थे ओके अभी students यहाँ पर logic की बात है 1,500 रुपए में 12% जो dividend होता है 1,500 रुपए में जो 12% जो dividend होता है वो कितना आएगा मरलब कि अपना वो आएगा टोटल टोटल around around 12 rupees राइट तो यहाँ पर क्या लिखेंगे the returns will be rupees 12 ठीक है जो return होगा वो return कितना हो जाएगा return हो जाएगा 12 तो यहाँ पर हम कैसे लिख सकते है therefore 12 रुपए return है 1,500 रुपए पे तो x कितना होगा 100 रुपए पे बरोबर x कितना होगा 100 रुपए अपने को दुनना है x तो यह जो 100 रुपर चले जाएगा यह हो जाएगा 12 इन्टो 100 upon 150 equals to x नीचे का 0 उपर का 0 कट अभी दोनों जन आते टेबल में 5 2 चा 10 5 3 चा 15 तो कितना हो गया 12 इन्टो 2 upon 3 so which is equals to 24 upon 3 3 1 सा 3 3 8 सा 24 देरफोर x विल बी कितना परसेंट x विल बी हो मच परसेंट 8 परसेंट इस इट क्लियर सब को मलहोत्रा पर्चेज्ड सोलार पैनल्स फॉर टैक्सिबल वैल्यू ठीक है पर्चेज्ड पर्चेज्ड मतलब कि कॉस्ट प्राइज the future x यहाँ पे मैं लिख देता हूं ठीक है अ मलहोत्रा मलहोत्रा ने ऑपर्चेज्ड पिया ठीक है देख हो आपके सामने सुल्व कर रहे हो अच्छा से ध्यान देना वह परचेश किया सोलार पैनल उप है ज़ैके सोलार पैनलइ पक्रचे सेंटने और पर चैसके हैं मतलब की कॉस्ट और सोगया कि राइट कॉस्ट प्राइज हो गया कॉस्ट प्राइज को हम सी पी लिखते और कितना है टैक्सिबल इंकम अरॉंड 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 नहीं 85,000 है यह तक समझ गया फिर उसके बाद उन्होंने सोल्ड कर दिया उसको सोल्ड कर दिया मतलब कि सेलिग़ प्राइज टो सेलिग़ प्राइस कितना आ गया 90,000 समझ में आ रहा है theory try selling प्राइस कितना 90,000 तो सेलिंग़ प्राइस कितना 90,000 अभी सबसे पहली चीज्ट सूडेंvantage यहाँby पे ध्यान दो कि दर रेट ऑफ जीएस्टी फइफ परसेंट कि इफ क्या है अपना आइटीसी ठीक है आइटीसी ऑफ स्मीद मालो अच्छा आइटीसी कितना दिया है पाच परसेंट पे दिया है मतलब 85,000 का भी पाच परसेंट अपने को लगाना है इन दोनों पे पाच पाच टके अपने को लगाना है तो चलो भी सबसे पहले अहाँ यहाँ पर लिख देते हैं as a rate of GST is 5% rate of GST is 5% rate of GST कितना है 5% है तो अपने को क्या करना है अपने को क्या करना है अच्छे से जान को सबसे पहले अपने को ITC दुनना है किसका Smith Malhotra का ITC मतलब की क्या जो पहला वाला है मतलब 85,000 input tax हम इसको कहते है तो देखो हम कैसे करेंगे therefore ITC of Malhotra is equals to कितने में लिया था उसने 85,000 में वरोबर कितने percent GST 5% GST तो percent को 100 ये 0 ये 0 कट ये 0 ये 0 कट 85 इंटू 5 करो 85 इंटू 5 कितना होता है 55 चा 25 फिर फाइट चा 40 42 और एक 0 बचा है तो कितना हुआ चार हजार दो सो पचास रूपए क्या सब को समझा क्या सब को समझा क्या सब को समझा कि ये वो गया फर्स्ट कि वी हैव तो आल्सों डिद्यूस दी आउट्पुट टेक्स देर्फोर आउट्पुट टेक्स या फिर आउट्पुट जो भी है अमाउंट अव जी एस्ट वगेरा हम लगाते तो उसमें भी कितना पाच परसेंट आफ कितना थाउजन में बेचा था नवबे हजार में तो पाच अपाउन सो इंटू कितना 90 थाउजन शुन्य शुन्य कट शुन्य शुन्य कट 95 to 45 और 00 कितना हो गया 4500 रूपै क्या सचाहाजार पास्तों रूपै इस चाहाजार पास्तों रूपैं मलब की अमांट अफ GSD उसको कितनी पे करनी पड़ी अमांट अफ जी एस्ट अफ जी एस्ट लिच इस सेलिंग प्राईज मंलब की कितने में मं मतलब कितना लगा है उसको 4,500 minus 4,250 जो कि कितना होता है students 250 ना मेरे हिसाब से which is 250 तो ये था हमारा amount of GST मतलब कि amount of GST कितना है 250 और अपना ITC ये देखो हमने ये भी धुनदा amount of GST और ITC तो इसको equation 1 है और ये वाला जो है equation 2 है ठीक है ये वाला है equation 2 और ये वाला equation 1 students अच्छे से ध्यान देना there are three boys and two girls ठीक है तीन लड़के है दो लड़किया है एक committee हमको बैठानी है एक committee हमको बनानी है ठीक है a committee of two बल्लब की boy girl या फिर boy boy ऐसे committee हमको बनानी है ठीक है तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख देते हैं there are कितने boys there are three boys तो three boys को हम नाम देते हैं और और विट्री और कितने girls तो गल्र्ण बैठानी है और सबसे पहले तो स्वूड़न यहाँ पर द्यान देना हमको committee बएठानी है of if two एग allergy हमको committee बेठानी हओ तुर यहां पर लिख देते हैं कमी comes committee all two is two be formed विक्लाम्म दो जनों की committee हमको बनानी है तो क्या क्या आएगा देखो १ों भी थू फिर पीटू नहीं नहीं होना चाहिए फिर जीटू फिर बी टू जीवन नीचे लिख रहा वा नीचे लिख रहा हो, फिर B2, G2, फिर B3, G1, फिर B3, G2, और G1, G2, क्या सब को समझा, कितने हुए देखो, क्या सब को समझा, देखो, दो-दो जनका, पहले, B1, B2, फिर B1, B3, फिर B2, B3, फिर B1, G1, फिर B1, G2, फिर B2, G1, फिर B2, G2, फिर B3, G1, फिर B3, G2, और G1, G2, का भी एक बन गया, तो टोटल कितने हो रहे हैं, एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साता, नोदस, ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे, therefore, number of sample space will be 10. Sir, thanks a lot, आपके वीडियोस के वज़े से मेरे studies काफी हद तक improve हुई है, and आपका दिया हुआ road map भी follow करता हूँ, क्या बात है? भाईया, स्कूल के prelims के paper से board के paper easy होते है, क्या? हाँ, easy होते है, Sir, when is your birthday? मेरा बड़े है March में, March में है, March में. भाईया, मैं SST में सिर्फ रट्टा मार रहा हूँ, is it okay? बैटा, SST में रट्टा ही मारना पड़ता है, ठीक है, SST में रट्टा ही मारना पड़ता है, जाहिर सी बात है, science का possible नहीं है, पूरे चीज़े रट्टा मारना, तो आप उसके concept समझ के कर सकते हूँ, बैट, SST में भी ऐसा नहीं है, अगर आपको question क्या है और answer क्या है, वो समझ रहा है, बैट, आपको पूरा के पूरा format वाईज ही लिखना पड़ता है, point वाईज ही लिखना पड़ता है, ठीक है? भी या, language में 60 plus कैसे लओ, तेरा game में बजाता हूँ, दो दिन रोख, किसको बोल रहा है ये? मोहिबुर रहमान, मोहिबुर रहमान, तेरा game में बजाता हूँ, दो दिन रोख, मेरे को बोल रहा है तो, सॉरी है, डर गया है, मापका मेरे को, भाया, question tag, question tag, भाया, हम semi medium के लिए history के important questions ले लिए, खुब उपकार होती, अरे, history का देख दिया है ना, मैंने, semi medium के लिए भी semi questions आप tick कर ले ना, वहाँ पर, ठीक है, अब वही questions टिक कर ले ना, वो semi questions होते है, students, कुछ difference नहीं होता है, अच्छा, ये सम अभी खतम नहीं हो, हमको event बगेरा लिख रहे हैं, yes, game cho, भाया, माजा मा, sir, chemistry long question, sir, maths कितना practice करे, हर दिन 2-2 गंटे तो, ठीक है, मैंने आपको शायद 5 hours रूल पताया है, मैंने आपको, maths के लिए सिर्फ test book refer करे, हाँ, हाँ, maths के लिए सिर्फ test book refer करो, ठीक है, for math, you just have to, refer the test book only, right, and many of the questions will come now, from star वाले जो होते है, no, star वाले, उसमें से आता है, वो, problem set में, जो star वाले होते है, that, चलो, आगे बढ़ रहे है, sir, where is your home, आपके दिल में, चलो, आगे बढ़ते है, event A देखो, the committee contains at least one girl, ठीक है, एक तो भी लड़की चाहिए, event A, पटाफट सॉल्व करते हैं, बच्छा लो, event A, क्या है, committee should have at least one girl, एक girl, चाहिए, तो, चलो, sample space में चाहिए, तुन्डो अभी, एक girl, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, ठीक है, at least बोला है, at least, ऐसा बोला नहीं कि एक ही चाहिए, at least बोला है, तो यह last वाला भी आएगा, तो B1, G1, देखो, कैसे लिखेंगे, क्या-क्या होगा फिर, B1, G1, B1, G2, B2, G1, B2, G2, फिर, B3, G1, तीन बोला है न, B3, G2, और G1, G2, तो, N of A, will be 7, ठीक है, ऐसे बॉक्स करते जाओ, N of A, will be 7, तो हमको इसकी probability निकाल ली है, therefore, probability of A, फॉर्मुला क्या है, N A upon N S, ठीक है, N A upon N S, तो N A कितना है, 7 upon 10, हो गया, 7 upon 10, ठीक है, मिल गया, 2 mark इदर, तीसरा mark लेना है, तो आपको event B, B भी धुनना पड़ेगा, ठीक है, if you want to take 3 marks, आपको event B भी धुनना पड़ेगा, वाट इस event B, कमीटी कंटेन्स वन बॉई एंड वन गल, ठीक है, एक लड़का, एक लड़की, वन बॉई, एंड, वन गल, ठीक है, एक लड़का और एक लड़की, क्या, कमीटी या, ठीक है, कमीटी की बाद कर रहा हो, तो, कुन से कुन से हैं फिर, यह ही है, अपने, उपर वाले, बीवन, यह है मतलब, एक ही नहीं, यह हो गए, यह रेखो, बस यह छोड़ देना, तो लिखो चलो, बीवन, जीवन, बीवन, जीटू, फिर, बीटू, जीवन, मेरे को मालूम है, बहुत सारे बच्चों को यह आता होगा, लेकिन स्टूडेंस, मेरा काम है, आप सभी को बता ना, हर एक सम इसलिए, क्योंकि सभी जन आपके जैसे उशार नहीं होते, तो यह हो गया, टोटल सिक्स, देरफोर, पी ओफ बी इस इक्वेल स्टू, एन ओफ बी अपॉन एन ओफ एस, एन ओफ बी है, छे अपॉन दस, तो छे अपॉन दस, दोनों दो के टेबल में आते हैं, तो थ्री अपॉन पई, समझा, समझा क्या, तो यहाँ पर बलून वेंडर, जो बलून बेचने वाला होता है, उसके पास दो रेड बलून्स है, तो फटा फटा, एलड बलून्स, रेड बलून्स कितने हैं, दो, ब्लीव बलून्स तीन, और ग्रीन बलून्स फोर, तो सैंपल स्पेस क्या होगा, Sample Space Sample Space will be Sum of All Colors of Balloons Which is Red Balloon Blue Balloon Plus कुंसा Balloon Green Which is Kya 2 Plus 3 Plus 4 2 plus 3 5 5 plus 4 9 Sample Space Which is 9 Yaad Rakhna N of S N of S Will be 9 He wants to choose one of them At random To give it to Pranali Randomly What is the probability of event Gets What is the probability of the Pranali gets a red balloon Event A Kya hai Pranali Pranali Gets A Red Balloon Red Balloon Pranali Gets A Balloon Red 2 Therefore Probability of A Is equals to N Of A Upon N Of S N Is 2 Upon 9 And That Will be Your Final Answer A Train Travels At A Certain Average For A Distance Of 54 Kilometer The Train Is Traveling So First Train Traveling Is Speed Speed So Here Let X Be The First Speed First Speed Of Terrain Train It Takes 3 Hours It Takes 3 Hours To Complete The Time Taken Time How Much 3 Hours Time Taken 3 Hours Then The Train Traveller 63 Kilometer Wapas 63 Kilometer Distance First Speed Formula Speed Formula What Is Distance Upon Time Now What Is Speed X So Time Time Is Time To Time Distance Upon Speed 5 Is Wow 60 Kilometer By On Average Speed भी कितनी है x plus 6 हो जाएगा x plus 6 क्योंकि यहां पर 6 से बढ़ गया x plus 6 equals to कितना 3 हो गया अभी सम अपने हाथ में है ठीक है अभी सम क्या है सम पूरा के पूरा अपने हाथ में तो 54 upon x द्यान से सुनना ठीक है इस इक्वल स्टू 3 वेटा इम जस्ट लुकिंग अधिकमेंट्स लोग हाँ बेटा एल्सी अम लेंगे x उपर जाएगा यह उपर जाएगा तो एक काम करो 54 x plus 3 प्लस 63 के साथ आजाएगा x अपन x इन्टू x प्लस 6 इक्वल्स टू 3 54 इन्टू x होता है 54 x प्लस 54 इन्टू 3 करना है 54 इन्टू 3 रफ वर क्या 3 4 चा 12 वन क्या उपर 15 16 कितना हुआ 162 बरोबर कितना हुआ अच्छा सब से x प्लस 6 है अच्छा हो गया पहले ही देख लिया नहीं तो है ना भई गोल हो जाता था ठीक है x प्लस 6 से स्टूडेंट्स आप x प्लस 6 प्लस 6 तो कितना आता है x प्लस 6 324 प्लस 63 x अपॉन x इंटू x नीचे हो जाएगा x स्क्वेर प्लस 6 x इक्वल्स तो 3 समझ रहा है यस समझ रहा है अभी यह उपर भेजो यह उपर भेजो यह वाले पूरे के पूरे उपर भेजो तो यहाँ पर कैं मिला 54 x प्लस 324 प्लस 63 x इस इक्वल्स टू 3 x स्क्वेर प्लस 36 सा 18 और यहाँ पर x अभी इधर के सब उधर भेजो तो मतलब देर्फोर 3 x स्क्वेर प्लस 18 x एस इस माइनस 54 x और यह भी माइनस में आएगा माइनस 63 x और माइनस 324 इक्वल्स टू 0 अभी इन सबका कैलकुलेशन आपको करना है कितरा हुआ देखो पहले तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो 63 प्लस 54 साथ और यह 11 एकसो सत्रा एकसो सत्रा माइनस अठारा इस व्यद्श हो गए ठीक है सत्रा हो गए तो कितरा बचेगा है नाइन और यह हो जाएगा दस तो यह भी बचे थीन समय कितना है ndg 632 X स्वह को आएगी माइन ऐ एकस साइन रहेगी माइनस 99 E理न-3 24 4 equals to 0, ठीक है, equals to 0, अब ये सभी जन 3 के टेबल में आते हैं, अब ये सभी जो नीचे के है, this all the terms comes in 3 के टेबल में आते हैं, तो 3 से division कर दो, ठीक है, ये सभी जन 3 के टेबल में आते हैं तो 3 से क्या करदो division करदो समझ रहा है ठीक है बहुत आराम से पता रहा हूँ 3 से division करो तो क्या मिलेगा x square minus कितना है 3 3 सा 9 3 3 सा 9 33 x minus 3 24 को 3 से division करो 3 1 सा 3 और 3 8 सा 24 तो कितना मिला 18 बनोबर है क्या देखो 3 24 को students याद रखो 3 24 को किया है अपनने 108 108 108 108 इक्वल्स टू अभी students हमको factors दूनने है we have to make a factor factor आना चाहिए 108 और ऐसा नंबर चाहिए जो कि प्लस माइनस करे तो 33 आना चाहिए और multiplication करे तो 108 आना चाहिए ठीक है? multiplication किये तो 108 आना चाहिए बोलो कुनसे कुनसे हो सकते है 30 30 30 30 30 36 माइनस 36 प्लस 3 तो माइनस 36 प्लस 3 होता है माइनस 33 बलब यह satisfy हो जाएगा और माइनस 36 इंटू 3 होता है 108 तो यह भी satisfy हो जाएगा तो X स्क्वेर को मैं क्या लिख सकता हो देखो 33 X को विच इस माइनस 36 X प्लस 3 X माइनस 108 इकोल्स टू 0 X विल ब आज इस तो X माइनस 36 ब्रैकेट में प्लस 3 बाहर X माइनस 36 वापस ब्रैकेट में इकोल्स टू 0 तो दो बॉक्स मिलेंगे x minus 36 मिलेगा x plus 3 मिलेगा equals to 0 so therefore x minus 36 equals to 0 और x plus 3 equals to 0 अगर हमने इसको solve किया तो x की value मिलेगी 36 और दूसरी मिलेगी minus 3 तो distance कभी minus में नहीं होता है ठीक है तो यहाँ पर हम लिख सकते है कि distance cannot be negative distance cannot be negative therefore x equals to 36 और इसको ऐसे not equal कर दो समझा गया समझा गया कोई तो बताओ 324 कहां से आया अरे देख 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 सुन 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 यह देख ऐसा है वो 324 कहां से आया देख 54 है x प्लस 6 है तो 54 इंटू x कितना हो गया 54 x प्लस 54 इंटू 6 करो 54 इंटू 6 यह वाला ठीक है तो 64 सा 24 तू गया उपर 30 और 32 समझा क्या अब किसका था वो js play ठीक है समझा समझा क्या सर फॉर्मूला मेथड से कर सकते है देख सबसे पहले जीज़ फॉर्मूला मेथड हम तभी इस्तमाल करते है जब हमको क्या बोलते है फैक्टराइजेशन मेथड से आंसर नहीं आता है समझ में आया वी हाव तू यूज फॉर्मूला मेथड अनली वेन वेन दे पर्टिकुलर इक्वेशन कैननोट बी सॉल्वड बाई दे फैक्टराइजेशन मेथड जैसे कि फैक्टराइजेशन मेथड से होगा नहीं होगा फैک्टर कैसे गिरेंगे मेरेको बोल फैक्टर कैसे गिरेंगे समझ में आया तो इसका फैक्टर नहीं כilता है तो इसके वजह से फिर हहाँ पर हमको फॉर्मूला मेथड इस्तमाल करना है लेकिन इसका फैक्टर गिर रहा था तो हमने यह में इस्तमाल किया तो इसकी जो पीडियो फाइल है यह पीडियो फाइल आपको इसमें मिल जाएगी क्या वलते है लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है तो उसमें से आपको मिल जाएगी I hope students today's session was valuable for you thank you so much for joining today's session और आपने होंगे तो चैनल को subscribe करके रखो बल आइकोन को press करके रखो and yeah once again वेटा